बहुत ही कम टाइम में ये देखो चार स्टैक पूरे भर चुके हैं और खैर आते देखो आ गया एक आयरन गोलेम अभी आ गया तुरंत। सो हेलो गाइज यार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल के एक और नई वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हम खेलने वाले हैं Minecraft. और आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अपना एक छोटा सा फार्म बनाया हुआ है। छोटा सा नहीं, काफी बड़ा ही है। और इसमें मेरे को खाने पीने का अपने का काफी अच्छा खासा सामान मिल जाता है और उसके अलावा मेरे को बेचने बेचने के लिए भी अच्छा खासा सामान मिल जाता है। खैर इसको छोड़ते हैं, आज का वीडियो का टॉपिक कुछ और है, मैं क्या बोलने लग रहा हूँ। तो यार बिना फालतू में ना टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि लोग मैं देख रहा हूँ कि मेरे वीडियो को पंद्रह बीस सेकंड में देख के चल जा रहे हैं, पता नहीं यार क्या समझ में आता है उनको पंद्रह बीस सेकंड में। खैर छोड़ो उन लोगों को। बाकी हम आज की इस वीडियो के अंदर ना हम अपना iron farm बनाने वाले हैं, तो उसके लिए मैंने कुछ तैयारी पहले से करके रखी है। आप मेरे पास देख पा रहे होगे कितने सारे पिकेक्स मैंने बना के रखे हैं, स्टोन वाले हैं और यहाँ पर डायमंड वाला है जिसमें फॉर्चून थ्री लिया हुआ था मैंने पिछली वीडियो में, शायद नहीं नहीं पिछले से पिछली वीडियो में मैंने फॉर्चून थ्री लिया था। मैंने आपको दिखाया था कैसे फॉर्चून थ्री मतलब लिया जाता है माइनिंग पे जाने के लिए, क्योंकि मेरे पास कॉबल स्टोन जो है वो खत्म हो चुका है। बट मैं इनको पी लूंगा। ओ शिट, हाँ अब सही है, लड़ो लड़ो अब। तो गाइस फटाफट से अपने माइन के अंदर चल लेते हैं। यहाँ पर मेरा छोटा सा एक माइन मैंने बनाया हुआ है। सो गाइस मैं iron farm बनाने के लिए लेने गया हुआ था कॉबल स्टोन नीचे की तरफ माइन करने के लिए, बट फिर मेरे दिमाग में आइडिया आता है यार क्यों ना छोटा सा एक कॉबल स्टोन का फार्म ही बना लिया जाए, जिसमें कॉबल स्टोन हम जितने मन उतने माइन कर सकें और वो खत्म ही ना हो कभी, और बहुत ही क्विकली ये बन जाएगा, कोई इसमें ज्यादा माथापच्ची नहीं है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे कॉबल स्टोन लगाना स्टार्ट करता हूँ। सो गाइज कुछ इस टाइप का मैंने एरिया बना लिया है। ये है नाइन ब्लॉक नहीं ट्वेल्व ब्लॉक्स का मेरे ख्याल से। ये जिसके ऊपर लगा हुआ है ना वहीं पर हमारा जो कॉबल स्टोन है वो फॉर्म होगा, मतलब कि बनेगा। यहाँ पर खुलेगा नहीं है चेस्ट हमारा, तो इसके लिए हमें कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा। और यहाँ पर लगा देने हैं अपने स्टेयर्स। बस हमारा काम हो चुका है। अब हमारा जो चेस्ट है वो खुल जाएगा और इसके जगह हम वो भी लगा सकते हैं, ग्लास भी लगा सकते हैं, उसमें भी चेस्ट जो है हमारा ओपन हो जाएगा। तो इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि कलेक्ट जो है वो कहाँ हो रहा है हमारा कॉबल स्टोन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चेस्ट लगा हुआ है, चेस्ट में 64 प्लस 11, तो इतने सारे हमारे कलेक्ट हो चुके हैं और कहीं भी हमें जाना नहीं है, सिंपल से हमें माउस पे क्लिक करवा के छोड़ देना है, बस सिंपल। और हाँ गाइज यहाँ पर जो स्टेयर्स मैंने लगाए थे वो जलने लग गए थे, इस वजह से मैंने इसको चेंज कर दिया ग्लास से। अरे ये कैसे अंदर आ रहा है, अरे भाई तू बाहर जा, क्या बेच रहा है वैसे ये, पता नहीं क्या बेच रहा है ये फर्न।
निकल।
और चलो इसको छोड़ो यार, हम अपना ये देखते हैं। मैंने यहाँ पे कलेक्ट कर लिए हैं अपने ग्लास तीन स्टैक पूरे और यहाँ पर थर्टी थ्री है। और यहाँ पर अभी कुछ स्टोन बन भी रहे हैं। बाकी यहाँ पर देखो कितने सारे स्टोन ब्रिक्स मैंने कलेक्ट किए हैं। वहीं से कोबल स्टोन फार्म से अपने कोबल स्टोन को खोद खोद के निकाल निकाल के उसमें से, और उससे फिर स्टोन उसको बनाकर जैसे यहाँ पे देख रहे हैं आप स्टोन बन रहा है। और यहाँ पे मैं लावा रखता हूँ, लावा से बहुत देर तक स्मेल्टिंग होती रहती है, दिक्कत ही नहीं होती कोई। सो गाइस जो सबसे पहले मैंने यहाँ पर काम किया है वो ये किया है कि सारे जो अपने सामान है ना वो यहाँ पर लाके रख लिया हूँ, मतलब वहां पे फिर कौन बार बार दौड़ता रहेगा, इसकी वजह से मैंने यही किया कि यहाँ पे सारे सामान जो है अपने लेकर आकर मैंने रख लिए। अब तो मेरे को जो काम करना है वो ये है कि मेरे को यहाँ से एक सीढ़ी टाइप से बनानी है। तो सीढ़ी मैं सोच रहा हूँ कि हाँ यहाँ से बनाता हूँ और करीबन twenty six to twenty seven इतना ऊपर मेरे को जाना है तो मैं फटाफट से इसको ऐसे ही बनाते हुए चलता हूँ ऊपर की साइड। अरे गिर गया। सो गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हैं मैंने यहाँ पर स्टेयर्स बना बनाकर काफी ज्यादा ऊपर आ चुका हूँ। मैं 25 टू आपके 20 कहा था, 20 टू 25 कहा था मैंने। सो गाइस यहाँ से मैं बनाते बनाते एक बार गिर भी गया था, तो मेरा एक्सपी आप देख सकते हैं 27 से 7 हो चुका है। तो यार उसके लिए फिर कोई दिक्कत नहीं है, दोबारा से इकट्ठा कर लेंगे। बट यहाँ पर जो हमारा काम था वो हो चुका है, मतलब शुरुआत हो चुकी है, काम तो नहीं हुआ है, काम तो करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो यहाँ पर मैंने 13 पूरे यहाँ पर बना लिए हैं, जो कि मेरे को मतलब जिस हिसाब से मैंने सोच रखा है उसके लिए 13 ही चाहिए। अब मेरे को सिंपल से करना क्या है, वो गिरना चाहूँ तो यहाँ पर मेरे को सिंपल से ये करना है कि यहाँ पर 1 और पूरा 10, तो इस हिसाब से मेरे को फिर से इसको कंप्लीट करना है पूरा, ऐसे मतलब रेक्टेंगल को पूरा कंप्लीट करना है। सो गाइस थोड़ी सी मिसकैलकुलेशन की वजह से मैंने उस टाइम आपको कुछ गलत बता दिया था, बट यहाँ पर जो मैंने चीज़ किया है वो ये है कि ये जो अपना है ना, इसके अंदर जितने भी ब्लॉक्स हैं वो है 16, यहाँ तक 16 है, मतलब सिर्फ इनको बता रहा हूँ मैं, इनको नहीं गिन रहा, ये अलग से है, ठीक है। ये अंदर की साइड जितने हैं ये है 16 और यहाँ तक जो है वो है 10, क्योंकि पानी जो है वो 8 तक आता है, यहाँ तक पानी आएगा। बाकी यहाँ पे हमारे आयरन गोलेम नीचे की साइड गिरेंगे और नीचे की साइड रहेगा लावा, और लावा में वो जलेंगे और उनसे हमें मिलेगा आयरन। तो इस टाइप से कुछ कॉन्सेप्ट है और इसीलिए मैंने इनको कुछ अलग स्टोन से लगाया है, ताकि यहाँ पे मेरे को मतलब थोड़ा सा पता रहेगा कि हाँ भाई यहाँ पे हमारे जो गोले में वो गिरने वाले हैं और जलने वाले हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म हमें बनाना है सबसे पहले। तो उसके बाद हमें सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पे पानी वानी डालने से पहले सबसे पहले हमें ये करना होगा कि नीचे की साइड जो अपना ज़ॉम्बी वाला इलाका बनेगा और विलेजर्स वाला, वो सबसे पहले बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही हम कर सकते हैं, क्योंकि ज़ॉम्बी यहाँ पर हम स्पॉन करवाएंगे ऊपर की साइड, रात के साइड स्पॉन हो जाएंगे ज़ॉम्बी, और उस ज़ॉम्बी को हम नीचे की साइड जो उसकी जगह होगी यहाँ पे ट्रैप डोर लगाकर उसको भेज देंगे और वो ज़ॉम्बी वहां पर जाकर खड़ा हो जाएगा। तो ये ही दिक्कत है सबसे बड़ी, ज़ॉम्बी को लाना, उसके बाद तो विलेजर्स को लाना। अगर ज़ॉम्बी और विलेजर एक बार आ गए तो फिर तो भाई सेट है मामला। सो गाइस जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं आ, हमारा काम थोड़ा और प्रोग्रेस कर चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये रास्ता बना रखा है, क्योंकि आपको पता ही है ये, ये मेरे को बिल्ड करना था बीच में, तो मेरे को ये रास्ता बनाना पड़ा और कुछ इस टाइप से मैंने इसको बिल्ड किया है। ये जितने भी अलग स्टोन आपको दिख रहे हैं ये विलेजर्स के लिए है, ठीक है। यहाँ पर रहेगा अपना ज़ॉम्बी, यहाँ पर खड़ा रहेगा ज़ॉम्बी और निकल नहीं पाएगा यहाँ से, क्योंकि एक ही ब्लॉक का गैप है तो निकल नहीं पाएगा और विलेजर्स को देखता रहेगा, जिसकी वजह से विलेजर्स उससे डरते रहेंगे। विलेजर्स का डरना सबसे ज्यादा जरूरी है, तभी आयरन गोलेम अपने ऊपर की साइड स्पॉन होंगे। तो सबसे पहले तो हमें ये करना है कि यहाँ पर सबसे पहले तो ज़ॉम्बी लेकर आना है, क्योंकि ज़ॉम्बी थोड़ा मुश्किल है लाना, विलेजर्स तो हम ले आएंगे अपना जो रेल ट्रैक है उससे। और ज़ॉम्बी यार स्पॉन हो नहीं रहे, पता नहीं क्यों स्पॉन हो नहीं रहे। यहाँ पे रात हो चुकी है फिर भी ज़ॉम्बी एक भी स्पॉन नहीं हो रहा, आप देख ही सकते हैं यार। और यार मेरे को इस ज़ॉम्बी को पकड़ के लाना है, तो ये सब भी मेरे पीछे पीछे आ जाएंगे, ये दिक्कत हो जाएगी हमें। और तू घर में कैसे घुस गया साले। तो यहाँ पे दो ट्रैप डोर से तो काम आराम से हो जाएगा हमारा। तो सबसे पहले तो इन दो ट्रैप डोर को लेते हैं और फटाफट से ज़ॉम्बी कहाँ गया हमारा, ज़ॉम्बी को पकड़ के लाते हैं। ओ भाई साहब इसने तो मेरे को पेल ही दिया, बहुत ज़्यादा पेल दिया इसने। मेरे को फटाफट से पहले ये खाना पड़ेगा।
ओए ओए गया गया गया, ओ बच गया भाई बच गया। ये ज़ॉम्बी तो मेरे को पेल ही देता है यार, ये तो मैंने आयरन पहना हुआ है जब भी इतना ज़्यादा लग रहा है। ओ भाई साहब जल्दी आ जाओ अब। अरे यार एक स्केलेटन और मारने में लगा हुआ है, आ जाओ आ जाओ। ओ भाई साहब ये, ये निकल तू साले, जब से मैं काम कर रहा हूँ मैं करने नहीं दे रहा। आजा भाई ज़ॉम्बी, बस ये मेरे को मारे ना, नहीं तो मैं सीधा नीचे ही गिरूंगा। ओ भाई ये तो बहुत बड़ी दिक्कत की बात है यार, ये क्रीपर कहाँ से आ गया? वो क्रीपर को थोड़ी लाना था यार, क्रीपर को मारना भी बड़ा मुश्किल है, ये फट जाता है। ओ भाई ये तो बड़ी दिक्कत हो गई। फटा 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 फटा। ओ भाई उसको लेके भी मर गया, शिट। अब मुझे दूसरा लाना पड़ेगा। ये क्रीपर कहाँ से स्पॉन हो गया भाई यहाँ पर, मेरे को समझ में नहीं आया।
A few inches later.
So guys यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं मैं ज़ॉम्बी को लाकर यहाँ पर खड़ा कर चुका हूँ। बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई इसको लाने में, मतलब कि कभी क्रीपर आके फट गया सबसे पहली बार तो आपने देखा ही। उसके बाद ये जो स्केलेटन होते हैं हमने ये इतने ज़्यादा मतलब परेशान कर रहे थे, बहुत ज़्यादा इन्होंने परेशान किया है। बट मैं फाइनली इसको लेकर आ चुका हूँ। अब मेरे को सबसे पहली चीज़ करनी क्या है कि इसको एक नाम देना है, और यहाँ पर मैं लिख कर लाया हूँ। मैं पहली बार लिख कर भी नहीं लाया था कुछ भी नेम टैग पे, मतलब नेम टैग ही नहीं लाया था मैं तो। बट बाद में मेरे को याद आया कि नेम टैग भी लाना होगा यार, क्योंकि अगर मैं इसको यहाँ पे रख कर वहाँ पर जाऊँगा नेम टैग लगाने तो ये डिस्पॉन हो जाएगा। तो इस वजह से मैं नेम टैग पे नाम लिख कर लाया हूँ, उस पर लिखा हुआ है ज़ॉम्बी, तो इसको नाम दे देते हैं एक अपने ज़ॉम्बी को, ताकि डिस्पॉन ना हो कभी भी। तो इसको मैंने एक नाम दे दिया है ज़ॉम्बी का, अब ये कभी भी डिस्पॉन नहीं होगा। सो गाइस जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख ही सकते हैं, मैंने यहाँ पर तीन बेड बना लिए हैं और तीन कंपोस्टर बना लिए हैं। तीन कंपोस्टर उनके जॉब होंगे, मतलब कि अपने जो विलेजर होंगे कंपोस्टर से उनको जॉब मिल जाएगी तो वो जिंदा रहेंगे, कभी डिस्पॉन नहीं होंगे। इस वजह से मैंने कंपोस्टर बना लिया है और तीन बेड तो उनके लिए जरूरी है ही है। तो गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बेड रख लिया है। तो मेरे को काम ये करना है कि अब ना मेरे को कंपोस्टर रखने से पहले सबसे पहले तो इस ज़ॉम्बी का जो मुंह है ना ये बंद करना है, नहीं तो विलेजर्स आते ही भागने लग जाएंगे। तो सबसे पहले तो इसको बंद कर लेते हैं। तो तीनों साइड से मैंने बंद कर लिया है। अब सिंपल से मेरे को क्या करना है, यहाँ पे विलेजर्स को लाना है। सो गाइस जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख ही सकते हैं मैंने पूरी की पूरी रेल लाइन अपने पूरे विलेज तक बना ली है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पूरा जो रेलवे ट्रैक है और मेरा खाना खत्म हो गया, इस वजह से मैं धीरे चल रहा हूँ। सो गाइस यहाँ पर मैंने अपना जो पेट है वो भर लिया है। अब सिंपल से मेरे को करना क्या है, तीन विलेजर्स को मेरे को लेकर जाना है, बट ये लोग आने नहीं वाले इतने आसानी से। तो सबसे पहले तो मेरे को इनको ना माइन कार्ट में बिठाना है। अब माइन कार्ट में बिठाना ही सबसे बड़ा एक टास्क है, सबसे भारी टास्क है। इसके नीचे मेरे को लगाना है, हाँ, और इस टाइप से, अरे नहीं, नहीं, दिक्कत हो जाएगी। मेरे को इसके नीचे पटरी लगानी है और उसके ऊपर मेरे को माइन कार्ट रखना है, तभी ये जाकर बैठेगा, नहीं तो ऐसे बैठने वाला ये। तो गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हैं मैंने इसको बैठा लिया है इसके ऊपर। ऐसे ही मैं दो को और बैठा लेता हूँ। सो गाइस जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको भी माइन कार्ट में बैठा लिया है। तो यहाँ पर हमारे तीनों विलेजर माइन कार्ट में बैठ चुके हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो चुकी है। तो गाइस ये आ चुकी है पटरी के ऊपर और ये ये वापिस आ रही है।
हाँ तो अब कोई दिक्कत नहीं है। अब ये पटरी पे आ चुकी है, अब इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली हमें। और ये भी जुड़ चुका है। अब मैं फटाफट से और भी पटरियाँ बनाकर लाता हूँ और फटाफट से जो इनकी लाइन है जो मैंने बनाई हुई है उनसे कनेक्ट कर देता हूँ। सो गाइस मैंने जो अपनी पूरी की पूरी लाइन है रेलवे की वो मैंने कनेक्ट कर लिया है। अब मेरे को बस एक चीज़ करना है, वो ये है कि मेरे को यहाँ पर एक टॉर्च लगानी है और जैसे ही मैं टॉर्च लगाऊंगा ये जो विलेजर है पहुंच जाएगा मेरे आयरन गोलेम का फार्म है वहाँ पर जाके पहुंच जाएगा। तो यहाँ पर मैंने टॉर्च लगाया और इसको थोड़ा सा पीछे की साइड ढकेलता हूँ। तो ये हाँ अब काम करा। तो अब ये पहुंच जाएगा सीधा। ओ इसको चोट भी लग गई एक बार। तो देखते हैं चल के ये कहाँ पहुंचता है। जा रहा है तो देखने में कितना मस्त लग रहा है वैसे विलेजर। चल के देखते हैं कि पहुंचा कि नहीं पहुंचा, सही से पहुंचा कि नहीं, हाल खबर उसकी पूछ लेते हैं। हाँ भाई सही से पहुंच गया ना, ठीक है। इसको भी तोड़ना है, इसको भी तोड़ना है। अब हमें जो रेल लाइन है उसको इससे कनेक्ट करनी है, क्योंकि यहाँ का तो विलेजर आ गया, अब हमें यहाँ का विलेजर लेकर आना है। तो गाइज मैंने उसी तरीके का यूज़ करके यहाँ पर जो अपने विलेजर्स हैं उनको कैद कर दिया इसके अंदर। आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे तीनों विलेजर्स को जॉब भी मिल गई है, उनका जो बिस्तर है वो भी मिल गया है। जो भी करना था हमें वो काम हो चुका है। अब सिंपल से हमें करना क्या है, सबसे पहले तो हमें ऊपर की साइड जाना है। यहाँ पर अनलिमिटेड एक वाटर सोर्स बनाऊंगा और उसके बाद मैं सभी में पानी पानी कर दूंगा। अब कोई दिक्कत नहीं है, पूरा अपना जो पानी है जहाँ तक आना चाहिए था वहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पर गाइज मेरे को पूरे में नीचे तक थोड़ा मतलब नीचे तक मेरे को लगाना है, ऐसे ही मतलब दीवार सी बनानी है और इधर भी बनानी है, ये तो बनी पड़ी है और इसके नीचे भी बनानी है। तो पूरी मेरे को एक दीवार टाइप से बनानी है, चारों तरफ से घेरना है।
2,000 years later.
सो गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हैं मैंने इसको पूरा का पूरा कंप्लीट ही कर लिया है लगभग लगभग, आप सभी देख ही सकते हैं। और इसमें जो टाइम लगा है ना भाई, मतलब कि आप सोच नहीं सकते, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग गया है, बहुत ही ज़्यादा टाइम लग गया है। अगर थोड़ा सा भी गड़बड़ हुआ तो सीधा गिर जाते हैं। तो इस वजह से मेरे को ये बिल्ड करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया। तो यहाँ पे आप देखो ये कितने सारे हॉपर इसमें मेरे को लगाने पड़े हैं, क्योंकि मेरा आइडिया थोड़ा सा अलग था। हालांकि इससे कम हॉपर में भी इसमें मैं कर सकता था, बट उसके लिए थोड़ा और रिसर्च करना पड़ता। बट मैंने सोचा कि यार जो आइडिया मैंने पहले सोच रखा है वही कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आयरन गोलेम भी आ चुका है। तो गाइस मैं नीचे आ चुका हूँ और मेरी हेल्थ देखो आप कितनी हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हॉपर लगा हुआ है, यहाँ पर ये ग्लास लगा हुआ है और उसके ऊपर यहाँ पर मैंने ये लगाया हुआ है ताकि जो अपना लावा है वो नीचे की साइड ना आए। मैं आपको एक बार लावा डालकर भी दिखाता हूँ, थोड़ा लावा को ना सही से डालना पड़ता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लावा नहीं आ रहा है, मतलब वहीं तक रुक जा रहा है। तो यही चीज़ हमें चाहिए थी और यही चीज़ होगी यहाँ पर। हमें पूरे में सबसे पहले तो लावा डालना है अच्छे तरीके से। तो मैं फटाफट से लावा डालता हूँ। तो एक लावा मैंने यहाँ डाल दिया, यहाँ डालूंगा तो काम हो जाना चाहिए। और ये आयरन गोले मेरे को फंसाने वाला है। और तीसरा वाला मैं शायद यहाँ डालूंगा तो काम हो जाएगा और ये आयरन गोले में अब जल जाएगा और इसका जो भी सामान है वो हमें मिल जाएगा। तो फटाफट हम ऊपर की साइड निकलते हैं और अब मैं नीचे उतर के इसको लगा लेता हूँ। बस हमारा काम हो चुका है। अब हमें सिंपल करना क्या है, और ये लोग सो चुके हैं, इनको जगाना है। अब अब ये जगेंगे कैसे मैं आपको बताता हूँ। अभी एक सेकंड रुको, बस इसको तोड़ना है। इस वाले जो ये जो ब्लॉक दिख रहा है ना, ये स्टोन का, इसको तोड़ना है हमको। इस टाइप से इसको तोड़ना पड़ेगा और इसको तोड़ना पड़ेगा। ये भी तोड़ दिया, ये लगा दिया। ठीक है भाई, जितना भी काम था खत्म हो चुका है। अब हमारा iron farm जो है वो वर्क करना स्टार्ट कर देगा। सबसे पहले हम इसको तोड़ते हुए चलते हैं। सो गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको पूरा डिजाइन विजाइन जो भी करना था कर लिया है, लाइट वाइट लगा दी है अच्छे तरीके से। मैं आपको नीचे से चल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक रास्ता भी बना लिया है, आप सभी यहाँ पे देख ही सकते हैं कि मैंने एक रोड टाइप बना लिया है और इस पे भी डिजाइन होने वाला है अभी, खैर ये बाकी है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मैंने कुछ इस टाइप का यहाँ पर डिजाइन बना लिया है, ये मैंने लाइट वाइट यहाँ पर लगा दिया है। और मैंने मतलब ये जो बनाने में टाइम लगा है उस टाइम में देखो आप कितना आयरन यहाँ पर कलेक्ट हो गया है। और कुछ आयरन मैंने निकाला भी था यहाँ पे, क्योंकि एक आयरन इंगट से एक ये बनता है। तो आप देख सकते हैं मैंने कितने सारे बना रखे हैं यहाँ पर। और ऊपर चल के मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर कितना आयरन हमें मिल रहा है इससे। मतलब ये जो फार्म है ना, ये एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है, आपको दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पे आप देखिए 64, 64, 64, 64 और 27, मतलब चार पूरे भर चुके हैं और यहाँ पर 27 है। और ये देखो पॉपी, ये पॉपी बहुत ज़्यादा मिलता है, कई सारे लोग बनाते हैं फार्म, उसमें ये पॉपी बहुत सारा भर जाता है। बट यहाँ पर देखो पॉपी कितना कम मिल रहा है मेरे को और ये सब चीज़ें कितने ज़्यादा मिल रही है। मतलब ये जो फूल है, ये फूल बहुत कम मिल रहा है और हमें आयरन ज़्यादा मिल रहा है। तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है ये वाला फार्म। और मतलब बहुत ही कम टाइम में ये देखो चार स्टैक पूरे भर चुके हैं और यहाँ पर ट्वेंटी सेवन एक्स्ट्रा। तो यार काफी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। अभी तो आयरन गोलेम ऊपर है नहीं, खैर आते देखो आ गया एक आयरन गोलेम अभी आ गया तुरंत, और ये मर जाएगा और इसके मरने से हमें मिलेंगे पाँच या फिर चार, ऐसे करके हमें मिल जाता है। कभी पाँच मिलता है, कभी चार मिलता है, वैसे ज़्यादातर पाँच ही मिलता है। तो आप देखो अभी ट्वेंटी सेवन है, अभी देखते हैं कितना मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें मिला है पूरा पाँच, तो पूरा पाँच मिल चुका है हमें यहाँ पर उसके मरने से, और एक यहाँ पे हमें पॉपी मिला है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है और काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। और ये हमारा जो व्यू है वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, यहाँ से देखने में काफ़ी मस्त लग रहा है ये चीज़। बाकी अब हमारा जो डिजाइन है वो बन के कंप्लीट हो गया है। एक बार रात में और दिखाता हूँ कि ये देखने में कैसा लग रहा है। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं रात हो चुकी है और रात में इसका व्यू कुछ इस टाइप का है। तो सही है यार, काफ़ी मतलब लाइट वाइट भी अच्छी तरीके से यहाँ पे फैली हुई है, कोई अंधेरा वंधेरा कुछ नहीं है। और यहाँ पर एक और आयरन गोलेम जल रहा है, तो यार जलते रहते हैं, ये मिलता रहता है हमें, कोई दिक्कत नहीं होगी। मतलब अब कुल मिला के हमें आयरन की कमी नहीं होने वाली, आयरन हमें भर भर के मिलने वाला है। तो आयरन की आज के बाद हमें इस वर्ल्ड में कभी भी कमी नहीं होगी। यहाँ से आओ, उठाओ और मस्त मौज करो। तो गाइस यही था आज की इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इसी तरीके की Minecraft से रिलेटेड वीडियोस को देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि इस पे आपको अभी बहुत सारा Gameplay देखने को मिलने वाला है, बहुत सारे ऑटोमेटिक फार्म ये सब बनने वाले हैं। सो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये Gameplay वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके की Gameplay रिलेटेड वीडियोस को देखते रहने के लिए। और जी टी ए 5 भी इस पे आपको जल्दी ही देखने को मिलने वाला है। जी टी ए 5 थोड़ा लेट हो रहा है क्योंकि मेरा Minecraft में इंटरेस्ट ज़्यादा है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट Gameplay वीडियो के साथ। So guys bye.